बच्चों, हमने आपको सेशन वन यानी कि लेसन फ़र्स्ट के सेशन वन में आपको संस्कृत से हिंदी में अनुवाद समझाया था। अब हम लेसन वन शब्दार्थ को पढ़ेंगे, उसकी रीडिंग करेंगे। जैसे हम आपको रीडिंग करा रहे हैं, ऐसे आप स्वयं करेंगे। एष है, यह कह, कौन, छात्र है, छात्र, किम करोति, क्या करता है, सह, वह, पठती, पढ़ता है, जनक है, पिता, लिखती, लिखता है, ईशा, यह, का, कौन, छात्रा छात्रा, सा, वह, यानी कि स्त्रीलिंग, नमती, नमस्कार करता है या करती है, अम्बा, माँ, पचती, पकाता या पकाती है, अनुजा, लड़की का नाम, नहीं नहीं, ना आल्सो, ना का मीनिंग भी नहीं होता है बच्चों। अध्यापिका अध्यापिका, वदती, बोलता है, विवेक है लड़के का नाम। Now fill up. ईशा का, ईशा स्त्रीलिंग है, इसलिए हम माता से पहले सा का प्रयोग करेंगे, क्योंकि सा का प्रयोग पुल्लिंग के लिए होता है। छात्रा किम करोति? तो सह नमती, वह नमस्कार करती है। अध्यापिका वदति, अध्यापिका यानी कि स्त्रीलिंग है तो स्त्रीलिंग अध्यापिका के स्थान पर हम सा का प्रयोग करेंगे, सा वदति। अनुजय है किम करोति? सह खेलती। अनुजय है पुल्लिंग है, इसलिए हम यहाँ पर सह का प्रयोग करेंगे। विवेक है किम करोति? विवेक क्या करता है? सह पठती, वह पढ़ता है। शुद्ध कीजिए। ईश है बालिका, ईश है पुल्लिंग है, बालिका स्त्रीलिंग है, इसलिए बालिका के साथ हम ईशा का प्रयोग करेंगे, तो ईशा बालिका। ईशा अध्यापक है, ईशा स्त्रीलिंग है, अध्यापक है पुल्लिंग है, इसलिए अध्यापक के साथ हम ईशः का प्रयोग करेंगे, तो ईशः अध्यापक है। सा जन के है, सा स्त्रीलिंग शब्द है और जन के है पुल्लिंग शब्द है, इसलिए सह जन के है, जनके के साथ हम सह का प्रयोग करेंगे, सह जन के है, वह पिताजी हैं। सह अम्बा, सह पुल्लिंग शब्द है, अम्बा स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए अम्बा माता के साथ हम सा का प्रयोग करेंगे, तो सा अम्बा। ईशा बालक है, ईशा स्त्रीलिंग और बालक है पुल्लिंग, इसलिए बालक के साथ हम एषः का प्रयोग करेंगे। तो बच्चों आपने समझा, पुल्लिंग के साथ यानी कि सह के साथ हम बालक है, जन के है, अध्यापक है, इनका प्रयोग करेंगे, यानी कि पुल्लिंग शब्दों का प्रयोग करेंगे। और स्त्रीलिंग शब्दों के साथ सा, एषा, स्त्रीलिंग ही शब्दों का प्रयोग करेंगे, जैसे सा अम्बा, एषा बालिका। Now matching, सह पठती, वह पढ़ता है, सा नमती, वह नमस्कार करती है, एष है जनक है, यह पिताजी हैं, एषा अम्बा, यह माता है, विवेक है खेलती, विवेक खेलता है, अनुजय खादती, अनु, सॉरी अनुजा खादती, अनुजा खाती है। क्वेश्चन नंबर फोर, उचित पद उचित स्तंभ में लिखिए। अभी हमने आपको समझाया था सह, एष है, जन के है, ये सब पुल्लिंग शब्द हैं, इसलिए इनको हम पुल्लिंग वाले कॉलम में लिखेंगे। सा, एषा, अम्बा, अध्यापिका, छात्रा, ये सब स्त्रीलिंग शब्द हैं, इसलिए हम इन्हें स्त्रीलिंग वाले कॉलम में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, उदाहरण के अनुसार उत्तर लिखिए। छात्र है किम करोति, छात्र है पठती। अभी आपने हिंदी अनुवाद में देखा था, उसी के अनुसार हम अपने प्रश्नों का उत्तर देंगे। जनक है किम करोति, तो जनक है वदति, वद धातु से वदति, क्योंकि पुल्लिंग एक वचन है। अनुजय है किम करोति, अनुज क्या करता है, तो अनुजय है लिखती, अनुजय है लिखती, यानी कि लिख धातु से, लिख से क्या बनता है लिखना, यानी कि लिखती, अनुजय लिखती। छात्रा किम करोति, छात्रा क्या करती है, तो छात्रा खेलती, खेल धातु से खेलती, एक वचन। अम्बा किम करोति, माता क्या करती है, अम्बा पचती, माता पकाती है। अनुजा किम करोति, अनुजा हस्ती, हस धातु से हस्ती। बच्चों सबसे पहले हमने आपको अनुवाद समझाया था, उसके बाद फर्स्ट चैप्टर की एक्सरसाइज और that your lesson, यानी कि फर्स्ट लेसन समरी। आप ध्यानपूर्वक इस समरी को ध्यान से पढ़ेंगे। एष है क्या, यह कौन है, एष है छात्र है, यह छात्र है, छात्रा किम करोति, छात्र क्या करता है, सह पढ़ती, वह पढ़ता है। इस प्रकार आप स्वयं इसे पढ़ने का अभ्यास करेंगे, एक्सरसाइज को अपनी कॉपी पर बार-बार लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। तो बच्चों आपका होमवर्क यही है। आपसे अब हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, it's mean lesson 2 में। Have a nice day and stay safe.